नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को।
यूपीएससी पीटी पास एससी एसटी विद्यार्थियों को मिलेंगे एक लाख रुपए। झारखंड सरकार ने यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा पीटी पास करने वाले राज्य के एससी एसटी विद्यार्थियों को आगे की तैयारी के लिए एक लाख रुपए की सहायता राशि देने का फैसला किया है। इसके आलोक में अब आदिवासी कल्याण विभाग की ओर से वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के लिए आवेदन मांगे गए हैं। योग्य विद्यार्थी सात जनवरी तक आवेदन जमा कर सकते हैं। आदिवासी कल्याण कार्यालय की ओर से इन विद्यार्थियों को पीटी पास करने के बाद मुख्यमंत्री एसटी एससी सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना के तहत लाभ दिया जाएगा। जिन विद्यार्थियों ने झारखंड से इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन किया है और जिनकी सालाना आय दो लाख पचास हजार रुपए से अधिक नहीं है, उन्हें लाभान्वित किया जाएगा। राज्य या केंद्र सरकार के स्तर से सिविल सेवा परीक्षा के लिए संचालित कोचिंग का लाभ जो विद्यार्थी ले रहे हैं उन्हें यह लाभ नहीं मिलेगा। झारखंड में कल 12 दिसंबर से लोगों को मिलेगी बिजली कटौती से राहत। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड जेबीवीएनएल द्वारा पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन पीएफसी से 750 करोड़ रुपए लोन लेने की प्रक्रिया चल रही है। पीएफसी को कागजात भेजे जा चुके हैं। बताया गया है कि 12 दिसंबर को पीएफसी 750 करोड़ में से 204 करोड़ रुपए रिलीज कर देगा। इस राशि का भुगतान डीवीसी को बकाया मद में सीधे पीएफसी से कर दिया जाएगा। इसके साथ ही केंद्र द्वारा बिजली लेने पर लगी रोक हट जाएगी। तब झारखंड जरूरत के मुताबिक बिजली ले सकता है और लोड शेडिंग की समस्या से झारखंड को निजात मिल सकती है। वर्तमान में 300 से 400 मेगावाट की लोड शेडिंग हो रही है। हालांकि राजधानी रांची को फुल लोड बिजली देने का प्रयास किया जा रहा है। राज्य के अन्य हिस्सों खूंटी, सिमडेगा, गुमला, लातेहार, पलामू, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला के साथ साथ संताल परगना में लोड शेडिंग हो रही है। अधिकारियों का कहना है कि सोमवार से यह समस्या भी समाप्त हो जाएगी। बताया गया है कि डीवीसी कमांड एरिया में सामान्य आपूर्ति हो रही है, फिर भी धनबाद, हजारीबाग व गिरिडीह के कुछ इलाकों में दो से तीन घंटे बिजली कटौती की शिकायत मिली है। बताया जा रहा है कि यह लोकल फॉल्ट की वजह से संभव है। पलामू टाइगर रिजर्व में बाघ ने किया बच्ची को जख्मी, इलाज के दौरान मौत, छानबीन में जुटा प्रबंधन। पीटीआर पलामू टाइगर रिजर्व के छिपादोहर की उमाखाड़ में बाघ के हमले में एक बारह वर्षीय बच्ची की मौत हो गई है। उमाखाड़ लातेहार के छिपादोहर थाना क्षेत्र में है। घटना के बाद पीटीआर प्रबंधन ने बाघ की खोजबीन शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार किरण कुमारी नामक बारह वर्षीय लड़की दुकान से सामान खरीदकर घर वापस लौट रही थी। इसी क्रम में बाघ ने उस पर हमला कर दिया था। स्थानीय ग्रामीणों, परिजनों द्वारा शोर मचाए जाने के बाद बाघ जंगल में भाग गया। इस हमले में किरण गंभीर रूप से जख्मी हो गई थी। उसे इलाज के लिए स्थानीय अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां डॉक्टरों ने बेहतर इलाज के लिए उसे एमएमसीएच रेफर कर दिया था। एमएमसीएच में देर रात इलाज के क्रम में किरण कुमारी की मौत हो गई। रांची के नामकुम में छह गौवंश मिले मृत, जांच में जुटी पुलिस। राजधानी के नामकुम ओवरब्रिज के पास आधा दर्जन के करीब गौवंश मृत पाए गए हैं।
सड़क से कुछ ही दूरी पर सभी गौवंश को फेंक दिया गया है। आशंका जताई जा रही है कि पशु तस्करों के द्वारा तस्करी के दौरान सभी गौवंश की मौत हो गई होगी, जिसके बाद उन्हें नामकुम ओवरब्रिज के पास फेंक दिया गया। मामले की जानकारी मिलने के बाद नामकुम पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस आसपास लगे सीसीटीवी फुटेज को खंगाल रही है ताकि मामले की सच्चाई का पता चल सके। वहीं मामले की जानकारी मिलने के बाद स्थानीय लोग बेहद आक्रोश में हैं। लोगों का कहना है कि धड़ल्ले से इस इलाके में पशु तस्करी की जा रही है। पशु तस्कर ट्रकों में ठूस ठूस कर गौवंश को अपने साथ ले जाते हैं। माना जा रहा है कि काफी अधिक मात्रा में गौवंश रखने की वजह से ही उनकी मौत हुई है। फिलहाल पुलिस ने लोगों को समझा बुझाकर पूरे मामले में उचित कार्रवाई करने का आश्वासन दिया है।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
गोमिया के प्रवासी मजदूर की मुंबई में हुई मौत। प्रवासी मजदूरों की मौत का सिलसिला थम नहीं रहा है। एक और प्रवासी मजदूर जगन्नाथ महतो की मौत शनिवार की शाम को मुंबई में हो गई। वह बोकारो जिले की गोमिया प्रखंड अंतर्गत चतरोचट्टी थाना क्षेत्र के खर्री खुर्द गांव का निवासी था। घटना की सूचना मिलते ही परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। मृतक जगन्नाथ महतो मुंबई में ट्रांसमिशन कंपनी में कार्यरत था। मृतक अपने पीछे मुस्कान कुमारी बाईस वर्षीय, भुवनेश्वर कुमार बीस वर्षीय, आरती कुमारी सत्रह वर्षीय व सुमन कुमार पंद्रह वर्षीय को छोड़ गया। प्रवासी मजदूरों के हित में कार्य करने वाली समाज सेवी जो है सिकंदर अली ने संवेदना प्रकट करते हुए कहा है कि प्रवासी मजदूर ज्यादा तादाद में गिरिडीह, हजारीबाग और बोकारो जिले से रोजी कमाने के लिए लोग बाहर गए हैं। इन मजदूरों की जिंदगी में कष्ट तो बीतती ही है, मौत के बाद भी किसी की लाश हफ्ते भर बाद आती है तो किसी को तीन महीने भी लग जाते हैं। ऐसे में सरकार को मजदूरों का पलायन रोकने के लिए रोजगार की व्यवस्था करनी चाहिए। रंगदारी नहीं दिया तो अगली बार खोपड़ी उड़ेगा। Gangs of Wasseypur gangster Prince Khan के गुर्गे ने रेस्टोरेंट पर की फायरिंग। झारखंड के धनबाद शहर के आईआईटी आईआईएम गेट के समीप स्थित शाही दरबार रेस्टोरेंट में शुक्रवार रात लगभग ग्यारह बजे gangs of Wasseypur gangster Prince Khan के गुर्गों ने फायरिंग कर दहशत फैलाने का काम किया था। जब तक लोग कुछ समझ पाते अपराधी फायरिंग कर फरार हो गया। दुकान में लगे सीसीटीवी फुटेज को देखा गया तो पता चला कि अपाची बाइक पर सवार अपराधी ने सड़क के उस पार से फायरिंग किया और फरार हो गया। फायरिंग की घटना के बाद प्रिंस खान का मैसेज आने की बात कही जा रही है। हालांकि सीसीटीवी फुटेज दुकानदार सार्वजनिक रूप से उपलब्ध नहीं करा रहे हैं। प्रिंस खान शाही दरबार के मालिक नया बाजार निवासी नवाब को व्हाट्सएप मैसेज भेजा गया था, जिसमें लिखा था कि रंगदारी नहीं दिया तो अगली बार खोपड़ी उड़ेगा। फायरिंग की घटना के बाद पुलिस को सूचना दी गई और धनबाद और सरायढेला थाना की पुलिस मौके पर पहुंची और जांच पड़ताल की। Birsa Munda world wide hockey stadium तैयार। विश्व का पहला eco friendly Birsa Munda stadium तैयार। तेरह जनवरी को भारत स्पेन का मैच। वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस का आगाज तेरह जनवरी को झारखंड की राजधानी से एक सौ साठ किलोमीटर दूर ओडिशा के राउरकेला में होगा। खास बात यह है कि स्टेडियम का नाम झारखंड के महान स्वतंत्रता सेनानी बिरसा मुंडा के नाम पर Birsa Munda world wide hockey stadium रखा गया है। पंद्रह एकड़ में बना यह दुनिया का पहला इको फ्रेंडली और एशिया का दूसरा सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम है। सत्ताईस हजार दर्शकों की क्षमता वाला यह भारत का सबसे बड़ा हॉकी का स्टेडियम होगा।
इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कंपनी ने स्टेडियम का निर्माण किया है। कंपनी के अध्यक्ष सह प्रबंध निदेशक संजय सिंह ने बताया है कि ओडिशा सरकार ने पुरुष हॉकी विश्व कप के लिए विश्वस्तरीय स्टेडियम बनाने का जिम्मा दिया था। बारह महीने में काम पूरा करना था, जो लगभग हो चुका है। तीन सौ करोड़ से हॉकी के इस मैदान को हर मौसम की अनुकूल बनाया गया है। निजी क्षेत्र में काम कर रही नर्सों के आने वाले हैं अच्छे दिन, होगा वेतन और सेवा शर्त का निर्धारण। झारखंड स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग ने प्राइवेट अस्पतालों की नर्सों के लिए बड़ी पहल की है। राज्य के निजी क्षेत्र के नर्सिंग होम अस्पतालों में काम कर रहे नर्सों के वेतन और सेवा शर्त का निर्धारण होगा। इसके लिए भारत सरकार स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने भी निर्देश दे रखा है। इस संबंध में राज्य में निजी अस्पतालों, नर्सिंग होम को दिशा निर्देश दिया जा रहा है। इस बात की जानकारी विभाग के संयुक्त सचिव चंदन कुमार ने दी है। संयुक्त सचिव चंदन कुमार ने बताया है कि प्राइवेट अस्पतालों में काम करने वाली नर्सों के वेतन, सेवा शर्तों के निर्धारण संबंधित संकल्प विभाग की website W W W dot Jharkhand dot G O V dot in slash health पर उपलब्ध है। निजी क्षेत्र के नर्सिंग होम अस्पतालों संबंधित व्यक्तियों से विभाग ने अपील करते हुए कहा है कि वह इस संकल्प का अध्ययन करें। इस पर अपनी आपत्ति, दावा या सुझाव वे पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बाईस तक विभाग के पास दर्ज करा सकते हैं। जैक कार्यालय का जनवरी में घेराव करेगा मोर्चा। झारखंड राज्य वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा ने झारखंड एकेडमिक काउंसिल में डीईओ को संयोजक बनाने का विरोध किया है। मोर्चा की बैठक हुई। बैठक में डीईओ व जैक कार्यालय की मनमानी के खिलाफ आंदोलन का निर्णय लिया गया। मोर्चा जनवरी में झारखंड एकेडमिक काउंसिलिंग कार्यालय का घेराव करेगा। बैठक में मोर्चा के रघुनाथ सिंह ने कहा कि जब परीक्षा फॉर्म ऑनलाइन जमा लिया गया था तो उसमें डीईओ के अनुमोदन की क्या आवश्यकता है। बारह दिसंबर को मोर्चा की फिर बैठक होगी। बैठक में आंदोलन के आगे की रणनीति तय की जाएगी। पलामू में रफ्तार का कहर, सड़क हादसे में एक की मौत। प्रमंडल मुख्यालय मेदिनीनगर टाउन थाना क्षेत्र के रेडमा में इलाके में एक हाई स्पीड कार बिजली के पोल से टकरा गई। इस दुर्घटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई है, जबकि एक गंभीर रूप से जख्मी है। गंभीर रूप से जख्मी व्यक्ति को इलाज के लिए एमएमसीएच में भर्ती करवाया गया है। जख्मी व्यक्ति की पहचान पलामू के पांकी थाना क्षेत्र के सगालिम के रहने वाले व्यक्ति के रूप में हुई है, जबकि मृतक व्यक्ति की पहचान नहीं हो पाई है। पंकज की पत्नी को मिलने से रोका। पंकज मिश्रा का न्यायिक हिरासत में सीआईपी के नशा मुक्ति केंद्र में इलाज चल रहा है। शनिवार को पत्नी गीता देवी उससे मिलने सीआईपी पहुंची, पर उन्हें अपने पति से मिलने की इजाजत नहीं मिली। सीआईपी के निदेशक वासुदेव दास ने बताया कि पंकज मिश्रा से उनके परिजन या कोई भी उनके करीबी को जेल मैनुअल के अनुसार किसी से मिलने नहीं दिया जा सकता है। जेल अधीक्षक से परिसीमन मिलने के बाद ही किसी को मरीज से मिलने दिया जाएगा। पाँच दिसंबर को रिम्स से पंकज मिश्रा को सीआईपी में शिफ्ट किया गया था। यहाँ निदेशक वासुदेव दास और डॉक्टर संजय कुमार मुंडा की देखरेख में इलाज चल रहा है।
पूजा पर एफआईआर के लिए ईडी ने भेजी रिपोर्ट। ईडी ने झारखंड सरकार से जेल में बंद निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने के मामले में प्राथमिकी दर्ज करने को कहा है। ईडी ने यह बात राज्य सरकार को सौंपी गई एक रिपोर्ट में बिरासी दशमलव सतहत्तर करोड़ रुपए के मनरेगा घोटाले में उनकी संपत्ति की कुर्की के संबंध में कही। ईडी की रिपोर्ट शुक्रवार को सरकार को मिल गई है। सूत्रों के अनुसार ईडी ने सरकार से कहा है कि वह पूजा सिंघल से उनकी संपत्ति के स्रोत बताने को कहें। ईडी ने कहा है कि राज्य सरकार के लिए पूजा सिंघल के खिलाफ भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज करना उचित होगा। ईडी ने मई में तत्कालीन खनन सचिव पूजा सिंघल को खूंटी जिले में मनरेगा योजना के क्रियान्वयन में अठारह दशमलव जीरो छह करोड़ रुपए के घोटाले में गिरफ्तार किया है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।